मृत्युदंड, capitalpunishment विश्व में किसी भी तरह के दंड कानून के तहत किसी व्यक्ति को दी जाने वाली उच्चतम सजा होती है। हालाँकि भारत में मृत्युदंड की सजा का इतिहास काफी लंबा है, किंतु हाल के दिनों में इसे खत्म करने को लेकर भी कई आंदोलन किए गए हैं। भारतीय दंड संहिता 1860 में आपराधिक षड्यंत्र, हत्या, राष्ट्र के खिलाफ युद्ध छेड़ने, डकैती जैसे विभिन्न अपराधों के लिए मौत की सजा का प्रावधान है। इसके अलावा कई अन्य कानूनों जैसे गैर कानूनी गतिविधियां अधिनियम 1967 में भी मृत्युदंड का प्रावधान किया गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद माइनस बहत्तर में मृत्युदंड के संबंध में क्षमादान का प्रावधान किया गया है। इस अनुच्छेद के तहत भारत के राष्ट्रपति को कुछ विशिष्ट परिस्थितियों में मृत्युदंड पर रोक लगाने का अधिकार है। इसी प्रकार संविधान का अनुच्छेद माइनस एक सौ इकसठ राज्य के राज्यपाल को कुछ विशिष्ट मामलों में मृत्युदंड पर रोक लगाने का अधिकार देता है। साथ ही यह भी प्रावधान किया गया है कि यदि एक सत्र न्यायालय मृत्युदंड देता है तो सर्वप्रथम इसकी पुष्टि राज्य विशेष के उच्च न्यायालय द्वारा की जाएगी और उसके पश्चात ही सजा दी जाएगी। 2007 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने उनसठ देशों से मौत की सजा पर रोक लगाने के लिए आग्रह करते हुए एक प्रस्ताव पारित किया जो अभी भी इसे बनाए हुए हैं। ज्ञात हो कि भारत इन्हीं देशों में से एक है। क्या मृत्युदंड को समाप्त किया जाना चाहिए? यह एक प्रचलित अवधारणा है कि समय के साथ दंड विधान भी अधिक नर्म होते जाते हैं और क्रूरतम प्रकृति की सजा क्रमशः चलन से बाहर हो जाती है। यह धारणा इस बुनियाद पर टिकी है कि मानव समाज निरंतर सभ्य होता जाता है और एक सभ्य समाज में ऐसा कोई कानून शेष नहीं रहना चाहिए जो उस सभ्यता के अनुकूल न हो। फांसी की सजा को भी इसी कसौटी पर परखा जाता है। विश्व के अधिकांश देशों ने अपने संविधान से मृत्युदंड के प्रावधान को समाप्त कर दिया है। विशेषज्ञों का मत है कि भारत को भी मृत्युदंड के प्रावधान को समाप्त कर देना चाहिए, क्योंकि इससे किसी भी उद्देश्य की पूर्ति नहीं होती है। ऐसा कोई भी अध्ययन नहीं है जो यह स्पष्ट करता हो कि अपराध को रोकने में मृत्युदंड आजीवन कारावास की अपेक्षा अधिक कारगर है। अतः मात्र कल्पनाओं के आधार पर मृत्युदंड को अधिक कठोर नहीं माना जा सकता। मृत्युदंड की सजा सुनाए जाने से लेकर सजा दिए जाने तक की एक लंबी अवधि अपराधी के परिवार वालों के लिए भी यातना में होती है। उनकी इस यातना के लिए कहीं न कहीं राज्य ही नैतिक रूप से जिम्मेदार होता है। एकत्रित आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2000 से वर्ष 2015 के बीच सर्वोच्च न्यायालय ने 60 लोगों को मृत्युदंड की सजा दी और बाद में यह स्वीकार भी किया कि उनमें से 15 मामलों में गलत निर्णय दिया गया है। मृत्युदंड को समाप्त करने के प्रयास। वर्ष 1931 में बिहार से निर्वाचित सदस्य बाबू गया प्रसाद सिंह द्वारा भारतीय दंड संहिता के तहत मृत्युदंड को समाप्त करने के लिए केंद्रीय विधानसभा में एक विधेयक पेश करने का प्रयास किया गया था। सभा में यह प्रस्ताव पारित नहीं हो पाया और उसके एक दिन बाद ही 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, राजगुरु एवं सुखदेव को मृत्युदंड दे दिया गया।
इसके पश्चात वर्ष 1931 में ही कराची में अपने सत्र में कांग्रेस ने एक प्रस्ताव पारित किया, जिसमें मृत्युदंड को समाप्त करने की मांग की गई थी। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस और उन्नीस सौ उनचास के बीच संविधान सभा ने मृत्युदंड से संबंधित कई प्रश्नों पर विचार किया। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने सभा में मृत्युदंड की समाप्ति का समर्थन किया था। हालाँकि संविधान सभा ने यह निर्णय न्यायपालिका और संसद पर छोड़ दिया था। मृत्युदंड के पक्ष में तर्क। मृत्युदंड के समर्थकों का मानना है कि इसकी संवैधानिकता को न केवल भारत में, बल्कि अमेरिका जैसे उदार लोकतांत्रिक देशों में भी बरकरार रखा गया है। अतः सिर्फ यह मानकर मृत्युदंड की आवश्यकता से इनकार कर देना सही नहीं होगा कि कई सभ्य देशों में इसे प्रतिबंधित कर दिया गया है। सामान्यतः हत्या जैसे गंभीर अपराधों को रोकने के लिए मृत्युदंड को सर्वश्रेष्ठ और अंतिम विकल्प के रूप में देखा जाता है। ज्ञात हो कि विधि आयोग ने भी अपनी दो सौ बासठवीं रिपोर्ट में मृत्युदंड की सजा को खत्म करने की सिफारिश नहीं की थी।